नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आपके लिए राजस्थान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेके आए हैं जो राजस्थान की परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो पहला प्रश्न देखिए, राजस्थान में खारे पानी की सर्वाधिक झीलें किस जिले में है? इसको झील कर देना, सर्वाधिक झीलें किस जिले में है? तो ऑप्शन दे रखा है जयपुर, जैसलमेर, नागौर और बाड़मेर। तो ऑप्शन सही आंसर क्या होगा इसका? C option Nagaur. नागौर जिले में राजस्थान में सबसे सर्वाधिक खारे पानी की झीलें स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, कोठारी नदी पर जो मेजा बांध बनाया हुआ है वो कहाँ बनाया गया हुआ है? कोठारी नदी है जिस पर मेजा बांध बनाया गया है वो किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन है चित्तौड़गढ़, उदयपुर, अजमेर और भीलवाड़ा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? डी ऑप्शन, भीलवाड़ा जिले में। भीलवाड़ा जिले में मेजा बांध बना हुआ है जो कोठारी नदी पर बनाया गया है। अगला प्रश्न देखिए, पांचना सिंचाई परियोजना कौन से जिले में स्थित है? जो पांचना सिंचाई परियोजना है वह किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है सवाई माधोपुर, भीलवाड़ा, करौली और टोंक। तो इसका सही आंसर क्या होगा? C option, Karauli. और पांचना बांध भी किस जिले में स्थित है? करौली से, करौली में। अगला प्रश्न देखिए, पुष्कर झील की आकृति किसके समान है? जो अजमेर जिले में पुष्कर झील स्थित है वह उसकी आकृति किसके समान मानी जाती है? ऑप्शन दे रखे हैं अर्धचंद्राकार, त्रिभुजाकार, वर्गाकार और आयताकार। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन, अर्धचंद्राकार। इस प्रकार से उसकी आकृति है अर्धचंद्राकार। पुष्कर झील अजमेर जिले में स्थित है। अगला प्रश्न देखो, राजस्थान की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? ऑप्शन है डीडवाना, सांबर, पचपदरा और इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन, सांबर झील। सांबर झील कहाँ है? जयपुर जिले के सांबर तहसील में है, जयपुर जिले में। और डीडवाना नागौर में, पचपदरा बाड़मेर जिले में स्थित है। तो इस प्रकार से खारे पानी की झीलें हैं तीनों, लेकिन सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी हो जाएगी? B option, सांबर। अगला प्रश्न देखो, राजस्थान का एकमात्र मिट्टी का बांध कौन सा है? तो मिट्टी का बांध कौन सा है? पांचना बांध। इसका सही आंसर क्या होगा? पांचना बांध। अगला प्रश्न देखो, कायलाना झील किस जिले में स्थित है? जो कायलाना झील है वह राजस्थान के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है जोधपुर, नागौर, करौली और राजसमंद। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन, जोधपुर जिले में कायलाना झील स्थित है। अगला प्रश्न देखो, झीलों की नगरी के नाम से प्रसिद्ध पर्यटक स्थल है, जो झीलों की नगरी के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन है जयपुर, सिरोही, अजमेर और उदयपुर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? D option, Udaipur. उदयपुर को झीलों की नगरी के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में सौ टापुओं का क्षेत्र किसे कहते हैं? ऐसा कौन सा जिला है जिसको सौ टापुओं का क्षेत्र कहा जाता है? ऑप्शन है डूंगरपुर, बांसवाड़ा, जालोर और उदयपुर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? B option, Banswara. Banswara को सौ टापुओं का क्षेत्र कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान की सबसे लंबी नदी कौन सी है? राजस्थान की, इस टॉपिक को ध्यान रखना, राजस्थान की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ऑप्शन है चंबल, माही, बनास और लूणी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन, बनास नदी, क्योंकि ये राजस्थान की है। तो राजस्थान की सबसे लंबी नदी कौन सी मानी जाती है? बनास नदी। और वहां से सबसे लंबी नदी कौन सी है? चंबल नदी। अगला प्रश्न देखो, आदिवासियों की गंगा किस नदी को कहा जाता है? ऑप्शन है माही, सोम, जाखम और अन्नास। तो इसका सही आंसर क्या होगा? माही नदी। माही नदी को आदिवासियों की गंगा कहा जाता है। अगला प्रश्न देखो, चंबल नदी की कुल लंबाई कितनी है? ऑप्शन है 1204 किलोमीटर, तेरह सौ चौवन किलोमीटर, एक हज़ार इक्यावन किलोमीटर और सत्रह सौ चौंतीस किलोमीटर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? एक हज़ार इक्यावन किलोमीटर इसकी लगभग लंबाई मानी जाती है चंबल नदी की। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली कौन सी नदी है? ऑप्शन है सोम, माही, जाखम और बांडी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन, माही नदी राजस्थान में कर्क रेखा को दो बार पार करती है। अगला प्रश्न देखिए, अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाली एकमात्र नदी है। तो अंतर्राज्यीय जो दो राज्यों के बीच सीमा बनाती है वह कौन सी नदी है? ऑप्शन है बाणगंगा, माही, सोम और चंबल। तो इसका सही आंसर क्या होगा? D option, Chambal. Chambal राजस्थान और एमपी के मध्य अंतर्राज्यीय सीमा बनाती है। जो राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा है उसके किनारे यह बहती है, सीमा बनाती हुई।
अगला प्रश्न देखिए, वन की आशा कौन सी नदी को कहा जाता है? ऑप्शन है जाखम, सोम, बनास और चंबल। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सी ऑप्शन बनास। बनास नदी को चंबल की ओ सॉरी वन की आशा कहा जाता है। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद। राम राम जी।